चार्ट लेना है आपको वन वीक, वीकली के अकॉर्डिंग इसके ऊपर काम करेंगे हम लोग। चार्ट जो हम लोग लेंगे वन वीक का होगा। वॉल्यूम्स का अभी इसके अंदर इतना यूज़ हम नहीं करेंगे। सिंपल सी चीज़ है, हमें जो देखना है प्राइसेस के अंदर ये, ये, ये और ये फॉर्मेशन देखनी है। वॉल्यूम का कोई रोल अभी इसके अंदर हम लोग नहीं करते। सिंपल सी ये वाली फॉर्मेशन आपको देखनी है और ये वाली फॉर्मेशन। अच्छा, काम कैसे करना है इस पर, मतलब मार्किंग सबसे पहले आते हैं, इसके ऊपर हमें मार्किंग कैसे करनी है। अब मान लीजिए कि अपने पास ये दो मार्किंग्स हैं, ये दो वीकली टाइम फ्रेम की ये चार्ट्स हैं, एक, दो, तीन और ये चार। ज़रूरी नहीं है कि हर बार आपको इसी तरह की कैंडल्स दिखें, ऊपर नीचे भी हो सकती हैं। अभी हम ड्राइंग्स में समझ रहे हैं तो बहुत क्लियर समझाने की कोशिश करेंगे, बाद में जब charts पर चलेंगे तो चार्ट इतने क्लियर नहीं होते जितनी क्लियर ड्राइंग्स होती हैं। इस वजह से ड्राइंग्स की थोड़ा ड्राइंग्स की मदद ली जाती है charts को समझाने के लिए, ताकि अच्छे से समझ में आ पाए। अब मान लीजिए ये वीकली का चार्ट है, वीकली के बाद में हम इसको डेली टाइम फ्रेम के ऊपर कन्वर्ट करेंगे और डेली पर हम इसको एनालाइज करने की कोशिश करेंगे कि प्राइस मेरा डाउन साइड की तरफ गिर रहा है या फिर डाउन से अप साइड की तरफ जा रहा है। एक तो आपकी रेंज ये बन गई है ना, एक रेंज ये बनी है आपकी, और दूसरी जो रेंज बनी है वो ये वाली है, ये वन, ये टू। हमें ये देखना होगा कि प्राइस हमारी रेंज को ब्रेक करके अप साइड की तरफ जा रहा है या फर्स्ट वाली रेंज को ब्रेक करके डाउन साइड की तरफ आ रहा है। वीकली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग हायर टाइम फ्रेम यानी कि डेली टाइम फ्रेम को हम रीड करेंगे और इसके अकॉर्डिंग हम प्राइजेस में सपोर्ट्स या फिर रेजिस्टेंस ढूंढने की कोशिश करेंगे। कोई कंफर्मेशन अभी कोई ना तो हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, ना ही किसी तरह का कोई एंट्री, ना स्टॉप लॉस, टारगेट, कुछ नहीं। सिंपल अभी सिर्फ और सिर्फ हम सपोर्ट्स, रेजिस्टेंस, ये दो पॉइंट्स को देखने की कोशिश करेंगे। अब देखिए इस चार्ट है, ये वीक हमारा मान लीजिए खत्म हो गया है ना, ये वीक खत्म। First week previous to previous day का, ये लास्ट वीक, ये दो वीक्स हमने हाईज और लोज, हाई और लो के अलावा और कुछ ड्रॉ नहीं करना है, सिर्फ हाई और लो, ठीक है, ये हमने ड्रॉ कर लिया। वापस आ जाते हैं हम डेली टाइम फ्रेम, एक दो तीन चार पाँच, फोर फाइव सिक्स सेवन एट, ये वाला जो टाइम फ्रेम है अपना, ये वाला टाइम फ्रेम, ये लास्ट वीक। असल में हमें देखना क्या हो कि प्राइजेस को जो प्रीवियस हमने रेंजेस अपनी मार्क कर रखी हैं पहले, उन रेंजेस के जो लोज हैं ये किस तरह से हमको सपोर्ट्स या फिर रेजिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं। मेरे पास तो सपोर्ट्स निकल निकल के आए हैं 687.90 और 694.40। वीकली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग जब आप प्राइस के अंदर मार्किंग करोगे तो आपके पास इस तरह के सपोर्ट्स और रेजिस्टेंस निकल के आएंगे। ट्रेड करने का जो आपका एरिया बनेगा, एक, दो, तीन, ये चार पॉइंट्स हैं जहां से आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। ट्रेड एग्जीक्यूट का मतलब कि आपके पास ये एक सर्टेन पॉइंट पर ये एक रेजिस्टेंस बनेंगे और डाउन साइड में आपके सपोर्ट्स बनेंगे और अप साइड में आपके रेजिस्टेंस पॉइंट्स बनेंगे। प्राइस अगर आपका ऊपर की तरफ जा रहा है तो हम ऐसा मान करके चलेंगे कि यहां से अप साइड की जर्नी इसकी हो सकती है, यहां से डाउन साइड से अप साइड की तरफ इसकी जर्नी हो सकती है। अच्छा, अब अगर प्राइस अप साइड की तरफ जा सकती तो कौन कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जहां से प्राइस अप साइड की तरफ जा सकती, कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं? हमें आईसीआईसीआई बैंक में बाइंग देखनी है। जस्ट इमेजिन कि हमें आईसीआईसीआई बैंक में शॉर्ट नहीं देखना है, हमें सिर्फ बाइंग देखनी है। हमें कब कब इसके अंदर बाइंग की अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। 694 से ही हम या तो बाई करेंगे या तो हम 687 से बाई करेंगे, और कोई रेंज नहीं है मेरे पास। अच्छा, अब हम देखते हैं कि प्रीवियस वीक में हमें 4, 5 और 7, एक ही स्टॉक ने हमें 3 बार एंट्री दी, सपोर्ट्स मार्क करके दिए हैं। लोअर टाइम फ्रेम पर आते हैं 4 को, है ना, हम 4 को आ गए। ये एक तरह की strategy है, इसका ही यूज करके इतने सारे ट्रेड हमने किए हैं, बहुत सारे ट्रेड हमने किए हैं। आज एक सिस्टम हमने आपको बताया था, जैसे आज जो हमने वीडियो अपलोड किया है उसमें जिग जैग पैटर्न बताया था। जिग जैग पैटर्न का अब यूज़ कीजिए यहाँ पर आप लोअर टाइम। लास्ट सेशन में क्या हुआ है, ये एक लो है और ये एक हाई है। अगेन ये लो है, एक ये हाई लगा, low high low high low then high, फिर से लो, ओके, ये हमारा इतना पॉइंट बना। अच्छा, यहाँ पर आपको क्या लग रहा है देखने से कि फर्स्ट अक्टूबर या फिर जो लास्ट डे का जो हमारा लास्ट वीक का जो लास्ट डे था उसके अंदर कुछ इस तरह की फॉर्मेशंस बनी, ये जो भी डाउट्स डॉट्स हैं। एक लो हमारा यहाँ पर लगा और दूसरा लो हमारा यहाँ पर। ये दो लो जो लगे हैं हमारे, ये बड़े इंपॉर्टेंट लो हो गए क्योंकि वापस मार्केट इस रेंज को ब्रेक नहीं कर पाए, है ना, इस रेंज को दोबारा ब्रेक नहीं कर पाए। हम क्या करेंगे सिंपली, एक तो रेंज चलिए हमारी एक ड्रॉ है, ये जो ग्रीन कलर की रेंज है इसको हम और भी अच्छे से मान लीजिए ये हमने यहाँ पर रख दी लाइन अपनी, और एक सपोर्ट हमने यहाँ पर लगा। अच्छा, लास्ट ट्रेडिंग सेशन को देख करके क्या ऐसा नहीं लग रहा है कि प्राइस यहाँ से अपने सपोर्ट्स को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है, है ना, सपोर्ट्स प्रोटेक्ट किए जा रहे हैं और प्राइस अपने इन सपोर्ट्स के ऊपर ही है, नीचे नहीं है। अच्छा, अप साइड में ये हमारे रेजिस्टेंस पॉइंट है, ठीक है ना। अभी हम लोग हायर टाइम फ्रेम पर जो लास्ट लास्ट वीक का जो लास्ट डे था हम उसको एनालाइज कर रहे हैं। तो एक ये मेरा लो लगा था, एक ये हाई था, अगेन ये लो और ये हाई। अच्छा, अब इसमें अगर हम एक चीज देखने की कोशिश करें, मेरे लोस तो प्रोटेक्ट हो रहे हैं, है ना, लोस के ऊपर है, बट क्या हाइज ब्रेक हो रहे हैं? हाइज तो ब्रेक हो ही नहीं रहे, प्राइस लो तो ब्रेक नहीं कर रहा है। मतलब हमें जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन था उसको देख करके हम इतना तो अंदाज़ा लगा रहे हैं कि जो मेरा सेशन था ये वाले सपोर्ट्स ब्रेक नहीं कर रहा, मेरे सपोर्ट के ऊपर ही। और उसके बाद में ये जो रेजिस्टेंस पॉइंट्स हैं, मार्केट ब्रेक तो इसको भी नहीं कर रहा है, है ना, पूरा दिन यहाँ पर खत्म हो गया। क्या हम इससे इस नतीजे पर पहुंच सकते हैं कि प्राइस हमारे सपोर्ट्स को ब्रेक नहीं कर रहा है, सॉरी रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं कर रहा है? अब अगर प्राइस को डाउन साइड की तरफ गिरना है, अगर इसे डाउन साइड की तरफ गिरना है तो मेरे अकॉर्डिंग या यहाँ से अपना सपोर्ट इसे ब्रेक करके डाउन साइड की तरफ जाना होगा। अगर इसे रेजिस्टेंस ब्रेक करना है अप साइड की तरफ निकलना होगा। हम्म, ये तो लोअर टाइम फ्रेम हो गया। हायर टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग भी हम देख रहे हैं 694.40, ये वाला लेवल ऐसा है कि जो मेरा लास्ट वीक का है ना, लास्ट वीक का सपोर्ट पॉइंट है। अब मार्केट दो काम कर रही है, चार फोर्थ अक्टूबर को दो काम हो रहा है। सबसे पहला कि जिन रेंजेस को अभी हमने ड्रॉ किया था, हाइज लो, ठीक है, ये दो रेंज हम लोगों ने अभी ड्रॉ की। प्राइस ने हमारी इस रेंज के ऊपर जाकर के ओपनिंग दे दी, ओके, हमारी रेंज के ऊपर में जाकर के ओपनिंग दे दी। क्या हम इसे ये समझ सकते हैं कि प्रीवियस डे में जो प्राइस पूरी तरह से मेरा साइडवेज अचानक से वो ट्रेंडिंग होने की कोशिश कर रहा है, मतलब ऐसा क्या हो गया कि प्राइस ने सीधे इन स्विंग्स के ऊपर ही ओपनिंग दे दी, अपनी पूरी रेंज को ब्रेक करके अप साइड की तरफ चला गया। थोड़ा थोड़ा सा लॉजिक लगाइए इसके अंदर, ये ऊपर ही क्यों गया, मतलब जैसा है उसका जस्ट अपोजिट सोचने की कोशिश करिए। ये ऊपर ही क्यों गया? अगर इसको नीचे गिरना होता तो ये क्या करता? मान लेते हैं कि 915 पर ये ऊपर चला गया। अब अगर इसको डाउन साइड की तरफ गिरना है तो ये इसका क्लोज प्राइस था, यहाँ से ये डाउन साइड की तरफ आता और फिर से प्रीवियस डे की रेंज के अंदर आ जाता और यहाँ से यहाँ तक की एक रैली हमको देखने को मिल जाती है ना। बट इसने तो जस्ट अपोजिट किया। प्रीवियस डे में जितने भी रेजिस्टेंस पॉइंट्स थे उनको ब्रेक करके ये अपसाइड की तरफ, अब यहाँ से भी इसको सपोर्ट मिल रहा है लाइंस के थ्रू। और जब हमने फर्स्ट अक्टूबर को रीड किया तो हमको ऐसा पता चल रहा है कि ये जो ब्लू वाली लाइन है ना, ये भी हमको एक रेजिस्टेंस दे रही है, क्योंकि यहीं से मार्केट दो बार डाउन साइड की तरफ गिरी है। सबसे पहला ये वाला पॉइंट और दूसरा ये वाला पॉइंट, दो बार मार्केट यहाँ से गिरी। हम क्या करेंगे, जो रेंजेस थी, जैसे मान लीजिए प्राइस ने अपने रेजिस्टेंस के ऊपर में ही जाकर के सीधे ओपनिंग दे दी, वॉल्यूम्स को थोड़ा सा ऑन कर लेते। ये है फर्स्ट की वॉल्यूम, फर्स्ट अक्टूबर। इसके बाद हम देख रहे हैं कि जो प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया है, क्या इसके अंदर हम लोग वॉल्यूम्स में कुछ अंदाज लगा पा रहे हैं? यहाँ पर देखिए, जो प्रीवियस कुछ सेशंस की वॉल्यूम्स हैं उसके बाद वॉल्यूम में कुछ हमको नजर आ रहा है कि इतनी ज़्यादा वॉल्यूम अचानक से कैसे आ गई। वॉल्यूम आई है तो ठीक है, वरना ये प्राइस ही ऊपर कैसे पहुंच। अब प्राइस अप साइड की तरफ गया, अगर इसको नीचे की तरफ गिरना तो क्या करेंगे, 915 का लो ब्रेक करके अपनी रेंज के अंदर चला। अब यहाँ से जब प्राइस अप साइड की तरफ गया ना तो हमको एक ये रेड बियरिश कैंडल दिख रही है। हम ऐसा मानते हैं कि मान लीजिए किसी एक पर्टिकुलर केस में आपके पास एक बियरिश कैंडल आती है, है ना, एक बियरिश कैंडल आती है, यानी कि यहाँ पर आपके सेलर्स, ये सेलर्स हैं। अब अगर प्राइस को डाउन साइड की तरफ जाना तो यही सेलर्स अपना जो मूव है इसको कंटिन्यू कर देंगे और प्राइस डाउन साइड की तरफ गिर सकता है। और अगर वाकई में यहाँ पर बायर्स हैं तो क्या होना चाहिए, बायर्स इन सेलर्स को बीट करेंगे डाउन साइड की तरफ, फिर अपर रेंज। कुछ इस तरह का व्यू हमको देखने को मिलेगा। अभी इसके ऊपर हम फोकस नहीं करें। ये जो पर्टिकुलर केस है ये हर जगह काम नहीं करेगा, इनके भी बनने की अपनी एक पर्टिकुलर जगह होती है। आगे चलकर हम आपको वो प्लेस आइडेंटिफाई करना बताएंगे कि किस जगह पर हमें ये फॉर्मेशन देखनी होगी। अभी कुछ भी ऐसा नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है। जिस तरह से भी प्राइस को हम लोगों ने रीड किया है ना, सिंपल इसी तरह से प्राइस को आपको रीड करना है और कुछ नहीं करना। 915 के ऊपर जैसे ही हमारा प्राइस निकलता है, दो केसेस बनते हैं आपके। या तो आप अपना व्यू डायरेक्ट यहीं से बना लो कि प्राइस हमारा जैसे ही अप साइड में निकलेगा, हम यहाँ से इसके अंदर अप साइड की ऑब्जर्वेशंस अपनी स्टार्ट करेंगे कि प्राइस में भी चांस है कि अप साइड की मूव हमको दिखा दे, है ना। और अगर हम कोई चांस नहीं लेना चाहते तब हम क्या करें, वेट करना, पैटर्न्स के ड्रॉ होने का वेट करें। हाईस एंड ये लो लगता है हमारा, ये एक हाई लगता है, ये लो है, हाई है, लो है, हाई है। चलिए यहाँ तक प्राइस ने अपना एक हाई लगाया। अब इस केस में हुआ क्या है कि एक तो सपोर्ट हमारा ये बना जो कि सबसे सेफ, इसका इस्तेमाल हम अपने स्टॉप लॉस लगाने के लिए कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि 694.85 की रेंज के अंदर है ये प्राइस। अगर प्राइस हमारी इस रेंज के अंदर आता है तो ये गिर सकता है। अब अगर प्राइस हमारा अपनी इस रेंज के अंदर आता है तो ये डाउन साइड की तरफ आपका गिर सकता है। अच्छा, क्यों गिर सकता है? सिंपल सा कि प्रीवियस डे की रेंजेस ये हैं, जिस रेंज को प्राइस ब्रेक करके बाहर की तरफ गया है तो इसीलिए तो प्राइस ब्रेकआउट करता है ताकि एक दिशा में ये अपने मूव्स को कंटिन्यू कर सके। अगर ये कंटिन्यू करने में अपने आप को असफल होता है, सर्वाइव नहीं कर पाता है अप साइड की तरफ, तभी ये डाउन साइड की तरफ आएगा। और किसी भी केस में अगर ये प्राइस डाउन साइड की तरफ आपका आता है तो ये नीचे की तरफ गिर सकता है, ऐसी पॉसिबिलिटीज होती हैं। तो इस केस में हम इन पॉइंट्स का इस्तेमाल अपने स्टॉप लॉसेस के लिए कर सकते हैं यदि हम एंट्री लेते हैं तो। ओके, अच्छा, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि प्राइसेस ने अपने लोज, जो लो पॉइंट्स हैं, इनको थोड़ा सा प्रोटेक्ट करने की कोशिश की है। प्राइस जब तक ये अप ट्रेंड में था, यहाँ तक लगातार प्राइस अपने आप को सर्वाइव करने की कोशिश कर रहा है, प्राइस अपने आप को प्रूफ करने की कोशिश कर रहा है। एक अपर रेंज लगाई। अच्छा, प्राइस जब अप साइड की तरफ जाता है, यहाँ पर इनको डिलीट करते हैं, ये भी डिलीट करते हैं, ये ब्लू लाइन भी डिलीट करते हैं और ये येलो लाइन भी डिलीट करते हैं। ठीक है, मार्किंग्स कौन कौन सी मार्किंग डिलीट की याद रखिएगा। प्राइस हमारा जब भी अप साइड की तरफ जाता है तो कैसे जाएगा, वो अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करता हुआ जाता है, है ना। एक रेजिस्टेंस फॉर्म करेगा, उसको ब्रेक करेगा इस वाले पॉइंट। अगेन यहाँ से सपोर्ट ले सकते हैं ना इसे, फिर अप साइड की तरफ रेजिस्टेंस ब्रेक करता हुआ, और ऐसे ही प्राइस अप साइड की तरफ चढ़ता है। और जब ये डाउन साइड की तरफ आता है ना, तो अपने इन्हीं रेजिस्टेंस को एज अ सपोर्ट काम में लेता है। कहने को, समझाने को ये बहुत छोटी सी चीज़ है, बिल्कुल पाँच सेकंड में हमने आपको बता दी। मालूम इसको ऑब्जर्व करते करते सालों बीत जाते हैं, तभी भी एक परफेक्शन की कंडीशन में हम नहीं आ पाते। मतलब सालों साल हम इसका ऑब्जर्वेशन करते हैं ना, तब भी हम परफेक्शन की कंडीशन में नहीं आते। लेकिन आजकल के जो मार्केट को लेकर के लोगों की जो अप्रोच होती है ना, रातों रात अपने आप को चेंज कर देना होता है। बस हम नहीं एक महीने का वेट कर सकते, हम वन वीक का वेट नहीं कर सकते। हमें कॉल दीजिए, हम अभी के अभी प्रॉफिटेबल बनना चाहते हैं, अभी के अभी। कोई रूल रेगुलेशन नहीं मानना है किसी को, जो चीज़ें बताने हैं बताते हैं वो फॉलो नहीं करना है, कोई सपोर्ट रेजिस्टेंस फॉलो नहीं करना है, किसी तरह की फॉर्मेशन नहीं देखनी है। वो उनके एक स्टूडेंट ने लॉस का स्क्रीनशॉट भेजा, पंद्रह हजार रुपए का लॉस किया है, कोई बहुत बड़ा लॉस नहीं अगर हम एक तरह से देखें। लॉस क्यों की ये वजह बड़ी है, ये लॉस किया क्यों? ऐसा स्टॉक उठाया, पता नहीं कौन सा स्टॉक था, इंडियन होटल्स करके कोई स्टॉक था, आठ हजार रुपये उसी में लॉस हो गया। इतनी बार मना किया है, हंड्रेड रुपीज से कम के स्टॉक्स में ट्रेड मत कीजिए, नहीं सुनने को तैयार है। वो हंड्रेड रुपीज के स्टॉक में एट थाउजेंड, हंड्रेड रुपीज थोड़ा सा शायद महंगा था ना, एक सौ बीस, एक सौ तीस कुछ इसी, इसी कैटेगरी का था। इस कैटेगरी के स्टॉक में अगर कोई एट थाउजेंड का लॉस करा तो ये समझ लीजिए, इमेजिन कीजिए कि वो कितनी ज्यादा क्वांटिटीज के साथ ट्रेड कर रहा होगा। यह टीसीएस को जब हम ट्रेड करते हैं तो दो हज़ार से ज्यादा हम भी रिस्क नहीं ले पा रहे हैं। मेरा मनी मैनेजमेंट का अपना रूल है, हमको नहीं अलाउ करता है कि हम इतना बड़ा रिस्क ले लें। किसी को कोई मैनेजमेंट फॉलो नहीं करना है, सिर्फ दिखावे का होता है कि हम पढ़ रहे हैं। जितनी चीजें हम बताते हैं ना, अगर आप उसको फॉलो कर लो तो आप भले ही आप प्रॉफिटेबल ना हो पाओ। क्लास में बहुत सारे बच्चे होते हैं, उन्हीं बच्चों को एक ही टीचर पढ़ा रहा होता है। बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं जो कि टॉप कर जाते हैं, उन्हीं में से कोई होता है कि जो नहीं पढ़ पाता है। हम पूरा प्रयास कर रहे हैं अपनी तरफ से, और सिर्फ एक वही है, बाकी किसी ने नहीं। सिंपल बताना हम आपको क्या चाह रहे हैं कि जो चीज़ हम आपको बता रहे हैं ना उसको फॉलो करते रहिए, बस पकड़ते रहिए, इतना आसान नहीं होता है। यहाँ पर हमने आपको क्या बताने की कोशिश की कि एक ही कॉन्सेप्ट है जिसको कि हम समझने की कोशिश कर रहे हैं ना, एक एक कॉन्सेप्ट को पकड़ने में, पढ़ने में ना बहुत सारा समय लगता है। अगर आप ये समय देने के लिए तैयार हो तो आप प्रैक्टिशनर के रूप में, एक अच्छे प्रैक्टिशनर के रूप में आगे की तरफ बढ़ सकते। एकदम से एग्रेशन में आना कोई बहुत अच्छी बात नहीं होती, ये हमारी कमजोरी होती है। एग्रेशन में आ जाने आ जाने के बाद हम मनी मैनेजमेंट को भूल जाते हैं, रिस्क मैनेजमेंट को भूल जाते हैं, जितना भी हमने पढ़ाई पढ़ा लिखा है हम सब भूल जाते हैं। हमें सिर्फ और सिर्फ ध्यान देता है यार आठ आठ थाउजेंड एट थाउजेंड क्वान्टिटी चलो ले लेते हैं, दो रुपये लेंगे निकल जाएंगे, सोलह हज़ार का प्रॉफिट हो जाएगा, चलो करके देखते हैं। बस जिस दिन से मन में इस तरह के ख्याल आने लग गए, आप समझ लीजिए आप बेकार हो, कोई मतलब नहीं आपका पढ़ाई लिखाई का। अब यहाँ पर जो चीज़ हमने वापस से कॉन्सेप्ट पर आते हैं, अब ये हमारी कमजोरी है, पढ़ाते पढ़ाते ही हम भटक जाते हैं थोड़ा सा। अब यहाँ पर देखिए हाइस के बाद में जैसे प्राइस अप साइड की तरफ गया ना, तो रेजिस्टेंस को ब्रेक करके अप साइड की तरफ गया, और जब ये प्राइस डाउन साइड की तरफ आता है तो जिन रेजिस्टेंस को प्राइस ब्रेक करके अप साइड की तरफ जाता है, इन्हीं रेजिस्टेंस को एज अ सपोर्ट ये सपोर्ट में कन्वर्ट करता है। अब आपका प्राइस मान लीजिए अप साइड की तरफ गया था, तो अभी जो रेंजेस हमने ड्रॉ की थी यहाँ पर क्या हम कुछ सपोर्ट्स मार्क कर पा रहे हैं? फिर से कोशिश करते हैं, एक लो लगता है, एक ये हाई लगता है, लो है, एक ये हाई है, लो है, अगेन ये हाई है, है ना। तो यहाँ पर कितने हमको रेजिस्टेंस पॉइंट मिले? ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट है ना, ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट मिला जिसको कि प्राइस ब्रेक करके अप साइड की तरफ गया था, ये वाला पॉइंट। अब अगर ये रेजिस्टेंस है तो मार्केट क्या करेगी कि अगर अप साइड की तरफ है तो हमारी इन्हीं प्राइजेस को ब्रेक करके सपोर्ट में कन्वर्ट करेगी, और सपोर्ट को ब्रेक करके फिर से प्राइस डाउन साइड की तरफ। और सपोर्ट इसने कहाँ लिया था? इस वाली रेंज पर हमने यहाँ पर मार्क कर लिया अपना सपोर्ट। दो तरह से आप यहाँ पर अपनी ऑब्जर्वेशंस रख सकते हो कि अगर प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है, है ना, तो आप नाइन फिफ्टीन या फिर जो फर्स्ट कोई भी आपका हर्डल हो वो ब्रेक हो, तभी से आप जैसा भी मैं बताया ना कि व्यू रख सकते हो अप साइड का, और इसको ऑब्जर्व करो आप, कोई ट्रेड वगैरह नहीं करना है। और अगर और भी इसको कंफर्मेशन के साथ आप देखना चाहते हो, कंफर्मेशन के साथ, तो थोड़ा सा वेट कीजिए, देखिए कि क्या होता है क्या है, क्योंकि हम लोग यहाँ पर ट्रेड करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, प्राइस को समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो एक बार हम और आने देंगे इसको, और ये जो सपोर्ट्स बने हैं ना, अगर इसको ऊपर जाना होगा तो एक बार ये एक मौका हम लोगों को इस वाली रेंज पर कहीं ना कहीं देगा, यहाँ पर नहीं देगा तो ये जो लो लगाया था ना, फर्स्ट वाला लो, इसके आसपास में हमको मौका। तो ये दो पॉइंट्स हैं जहां से आप प्राइजेस को देख सकते हो। अब जैसे प्राइस हमारा यहाँ पर आया, इस एक रेंज को हम लोगों ने ड्रॉ किया था, हमारे लिए क्या हो सकता है कि ये रेंज हमें मालूम है कि ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, प्राइस यहाँ से हर्डल इसको मिलेंगे, और एक ये वाली रेंज है, प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ आता है, हाइस लोस। क्या ऐसा लग रहा है हमको कि यहाँ पर अपने लोस को प्रोटेक्ट किया जा रहा है पूरी तरह से, और लोस को प्रोटेक्ट करने के साथ साथ प्राइस आपका अप साइड की तरफ क्लोजिंग दे देता है, है ना, ऊपर की तरफ आपको क्लोजिंग दे देता है प्राइस। ये हाई था, एक ये लो बना, फिर से देखिए हाई और ये लो, हाई ब्रेक हुआ, है ना। क्या हमको लग रहा है यहाँ पर देखने से, एक तो लो हमारा ये लगा था, एक लो हमारा ये लगा था, दोनों ही लो प्रोटेक्टेड हैं और हाई ही क्यों ब्रेक हुआ और मेरी रेंज के पास में ही क्यों ब्रेक हुआ? क्या कुछ व्यू हम लोगों को मिलता है? प्राइस अप साइड की तरफ अपना हाई ब्रेक करता है और यहीं से इसके अंदर कुछ मोमेंटम हमको देखने को मिल जाते हैं अपने नेक्स्ट रेजिस्टेंस पॉइंट तक। समझ रहे हैं? हो सकता है कि अभी जो चीज़ हमने आपको बताई थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड लगे, धीरे धीरे करके जब आप इसके ऊपर प्रैक्टिस करोगे तो ये ईजी होती चली जाएगी। ईजी का मतलब चीज़ यही रहेगी, क्योंकि आपका इसके आपके प्रैक्टिस इसके ऊपर बढ़ेगी तो आसान लगने लगेगा। नारायण जी, नारायण जी आवाज़ आ रही है आपको मेरी?
जी जी सर।
जी नारायण साहब, कोई भी एक स्टॉक बताइए अपनी मर्जी का।
Titan sir.
टाइटन के ऊपर डिस्कशन करेंगे भी। इस चीज़ को ज़रूर ध्यान में रखिएगा सभी लोग, है ना, प्रैक्टिस करने की कोशिश करिएगा। और टाइटन को भी कुछ इसी तरह से हम लोग एनालाइज करने की कोशिश करते हैं। ये वीकली रेंजेस हैं, आगे चल के प्राइस ने यहीं से हमको अच्छे अच्छे मूव दिए हैं। ये जस्ट क्या है, हायर टाइम फ्रेम पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ करने के ही मेथड्स हैं। अब जैसे टाइटन है, टाइटन ने तो गैप अप ओपनिंग दे दी है, अपनी रेंज के पास में शायद नहीं होगा ये, लाइफ टाइम हाई के पास चलो 4 5 6 गैप अप 7 8 ऊपर निकल गया। चलिए अब देखिए ये वाली जो रेंजेस है हमारी, एक तो प्रीवियस वीक की रेंज है और एक प्रीवियस टू प्रीवियस वीक की रेंज है, है ना। और ये वाला जो अपना चार्ट है, ये तीन कैंडल्स हमारी इस वीक की है और बाकी की दो अप साइड की है। यानी कि प्रीवियस ये वाली जो रेंज है हमारी, ये प्रीवियस वीक की है और इसके बाद में ये वाली रेंज हमारी प्रीवियस टू प्रीवियस वीक। हमें ये देखना है कि इस वाली रेंज से प्राइस इसमें जा रहा है या फिर इस वाली रेंज से प्राइस इस वाली रेंज में जा रहा है, मतलब प्रीवियस लास्ट वीक से प्रीवियस टू प्रीवियस वीक में जा रहा है या फिर प्रीवियस टू प्रीवियस वीक से आपके लास्ट वीक में आ रहा है, है ना। इतनी सी चीज देखनी है। और अगर इन सभी रेंजेस को ब्रेक करके प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है तो फिर हम उसको वैसे देखेंगे। अभी हमने क्या किया है, simply weekly support resistance method के अकॉर्डिंग सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर हमने सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस पॉइंट को फाइंड आउट करने की कोशिश। और अभी हमने आपको बताया ना कि हमें जो कुछ भी करना है अपनी रेंजेस के पास में ही करना है, इन बिटवीन तो हम कुछ करेंगे नहीं। तो हम क्या देख रहे हैं कि 2185 पर प्राइस हमारा कब आया है, 2185 पर हमारा प्राइस कब आया है, तो हम देख रहे हैं कि 5 को भी आया है, 5 से पहले 4 को नहीं आया था, यानी कि फिफ्थ को आया है और 6 को आया है। इसके बाद प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ निकल गया। तो यहाँ पर दो दिन बचते हैं एनालाइज करने के लिए, क्या हम फिफ्थ और सिक्स को एनालाइज कर सकते हैं और क्या इसके रिजल्ट्स निकलते हैं, इसको देखते हैं। फिफ्थ पर चलेंगे और सिक्स पर चलेंगे। चलिए हम फाइव को रीड करने की कोशिश करते हैं। अब क्योंकि प्राइस ना तो टू डबल वन फाइव पर है और यहाँ पर जो प्राइस पहुंचा है ये भी पहुंचा है बिल्कुल लास्ट में, डे, डे के एंड, तो हम यहाँ पर तो कुछ करेंगे नहीं, कुछ भी हम नहीं कर सकते। लेकिन लास्ट डे का जो मेरा Price Action है, हम Price Action को कैसे पढ़ेंगे, तो लास्ट डे में देखिए जो मार्केट मेरी स्टार्ट हुई है 9:15 का जो लो लगा है ना वो इस पॉइंट पर लगा है और यहाँ से प्राइस ने सीधे एक हाई लगा दी। पूरे दिन मार्केट उसी रेंज में टहलती रही, यहाँ और यहाँ, ठीक है। अब ये वाली जो रेंज है इसके अंदर प्राइस ने क्या किया, इसको भी देख लेते हैं। लो एक हाई, लो हाई, सीधे लो, फिर से हाई, एक लो, फिर आपका ये हाई। ये लास्ट फिफ्थ अक्टूबर का आपका मूव है कि जब प्राइस में हम कुछ भी हम नहीं कर सकते थे क्योंकि प्राइस हमारी रेंज पर नहीं था, लेकिन हम लास्ट डे को देखने की कोशिश करते हैं कि इसका मूव क्या था, क्या कुछ प्रिडिक्ट हम कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, मतलब कुछ प्रिडिक्ट हम कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं। लास्ट डे को जब हम देख रहे हैं तो हमको क्या समझ में आ रहा है कि देखिए एक तो सपोर्ट हमारा यहाँ पर बना था, चलिए एक सपोर्ट मेरा यहाँ बना है, प्राइस अप साइड की तरफ चला गया, अगेन एक सपोर्ट मेरा यहाँ पर बना है ना, एक सपोर्ट मेरा यहाँ। मार्केट ने क्या किया, हाई लगाया, एक सपोर्ट फॉर्म किया, रिट्रेसमेंट और फिर उसको ब्रेक कर दिया। अच्छा ब्रेक कर दिया है तो ठीक है, ये यहाँ से फिर ये अप साइड की तरफ चला गया, वापस देखिए उसी पॉइंट पर, इस वाले पॉइंट पर प्राइस आपका वापस आपको मिला, ये वाला और ये वाला, ये दोनों ही पॉइंट सेम है अपने। और फिर से देखिए क्या किया है कि जब मार्केट अप साइड की तरफ जा रही थी तो आपको एक लो ये लगा था और फिर से एक लो आपका ये लगा है। अब क्या हो सकता है आगे की पॉसिबिलिटीज इसके अंदर हमको क्या दिखती हैं कि एक ये लो लगा देने के बाद प्राइस अप साइड की तरफ गया और अब अगर वापस आकर के अपने इस लो को ब्रेक कर देता प्राइस और सबसे मेजर सपोर्ट ये वाला भी अगर ब्रेक हो जाता तो आपका प्राइस डाउन साइड की तरफ चला। बट यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि एक तो ये वाला भी अपना लो पूरी तरह से प्रोटेक्टेड है, ये वाला भी प्रोटेक्टेड है, मार्केट नीचे की तरफ आई है बट ब्रेक नहीं किया, किया है इसमें अपना लो और सीधे प्राइस अप साइड की तरफ आपका क्लोजिंग दे देता है और क्लोजिंग के बाद आपका प्राइस अप साइड की तरफ। क्या हम मान सकते हैं कि प्रीवियस डे में रेजिस्टेंस ब्रेक हो रहे थे और सपोर्ट्स टूट रहे थे, सपोर्ट्स मतलब रेजिस्टेंस ब्रेक हो रहे थे तो सपोर्ट्स प्रोटेक्ट हो रहे थे, सपोर्ट्स को प्रोटेक्ट किया जा रहा था और एट द एंड यहाँ पर हमारे रेजिस्टेंस ब्रेक हो गया, ये वाला रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ और उसके बाद में प्राइस ने इस वाली रेंज को भी ब्रेक कर दिया, सपोर्ट्स प्रोटेक्टेड है और रेजिस्टेंस ब्रेक हो। अब अगर प्राइस में ये प्रीवियस डे वाला मूव कंटिन्यू अगर रहना चाहता है, मतलब प्रीवियस डे का मूव अगर कंटिन्यू हुआ तो क्या होगा कि जो सपोर्ट्स वो प्रोटेक्टेड होंगे और रेजिस्टेंस फिर से ब्रेक होंगे। नेक्स्ट डे अगर प्राइस को अपसाइड की तरफ जाना है तो ओके, हम नेक्स्ट डे आते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर जो प्राइस प्रीवियस डे में अपने सपोर्ट्स को प्रोटेक्ट कर रहा था, मॉर्निंग स्टार्ट होते ही 9:15 का लो ब्रेक हो गया। 9:15 और 3:25 इन दो कैंडल्स के बाद आपकी क्लास लेंगे, इन दो कैंडल्स की इंपॉर्टेंस आपको बाद में पता चले। अभी सिर्फ इतना समझ लीजिएगा कि 9:15 का लो एंड हाई बहुत इंपॉर्टेंट होता है मेरे, एक 9:15 का 9:15 की कैंडल और दूसरे 3:25 की, बहुत इंपॉर्टेंट कैंडल्स होती है। सिर्फ इन्हीं दो कैंडल्स के ऊपर आपकी पूरी एक दिन की क्लास, कोशिश कीजिएगा सभी लोग। यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है कि 9:15 का लो ब्रेक कर दिया और 9:15 की लो ब्रेक करने के बाद प्रीवियस डे की रेंज के अंदर मेरी मार्केट एंटर कर गई है ना, प्रीवियस डे की रेंज के अंदर मेरी मार्केट है। अब यहाँ पर क्या हो रहा था कि प्राइस मेरे सपोर्ट्स को प्रोटेक्ट कर रहा था और रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा था। प्रीवियस डेज के मेरे सपोर्ट्स कौन कौन से थे, लो, हाई और एक लो ये था, एक हाई हमारा ये, चलिए ठीक है, इतना हम मान लेते हैं। एक मेरा, ये मेरा एक सपोर्ट बना। प्राइस अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करके अपसाइड की तरफ गई थी ना। अपने कॉमन सेंस का यूज करिए कि जिस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके प्राइस अप साइड की तरफ गई थी, अगर उसी रेजिस्टेंस को प्राइस सपोर्ट में कन्वर्ट कर देती है तो यहाँ पर क्या मूव आप एक्सपेक्ट करते हो कि प्राइस प्रीवियस डे में उसने सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंस ब्रेक किए थे और अपने डे का जो लास्ट रेजिस्टेंस ब्रेक किया, इसको ब्रेक कर देने के बाद मार्केट में बहुत अच्छा मूव आपने देखा और ऊपर में ही जाकर के प्राइस अपना क्लोज हो गया। ये वाली जो रेंज है हमारे, ये दो रेंज है, फर्स्ट 2178 की रेंज और वीकली मार्किंग के अकॉर्डिंग जो मेरे पास रेंज है वो 2185 की रेंज है, है ना। ये दो रेंजेस हैं मेरे। तीसरी जो रेंज है वो 915 का लो है। क्या आपको देखने से नहीं लग रहा है कि प्राइस सबसे पहले हमारा 915 का लो ब्रेक किया है इसने, उसके बाद में प्रीवियस वीक की रेंज के अंदर चला गया है। इतना तो ठीक है, वरना अब अगर प्राइस को अप साइड की तरफ मूव करना है तो क्या किस तरह से कर सकता है कि ये वाली जो लाइन है आपकी, ये प्रीवियस डे का रेजिस्टेंस पॉइंट है जिसको ब्रेक करने के बाद प्राइस में इतना बड़ा मूव आपने देखा था विद वॉल्यूम, है ना, वॉल्यूम के साथ प्राइस ऊपर की तरफ गया था। और मार्केट खुलते ही क्या कर रहे हैं कि आपने अपने उन्हीं सभी लेवल्स को उसने डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर दिया। अब अगर प्राइस को अप साइड की तरफ जाना है तो यहाँ पर हमें क्या करेगी मार्केट, रेजिस्टेंस को ब्रेक करने की कोशिश करेगी, जिस तरह से प्रीवियस डेज में रेजिस्टेंस ब्रेक होते चले आ रहे हैं, बट इसने सपोर्ट को ब्रेक कर दिया और मॉर्निंग में ही ब्रेक, 915 को ब्रेक किया, प्रीवियस वीक की रेंज के अंदर प्राइस आया और अपने सपोर्ट को ब्रेक कर। तीन जगह से हमको लग रहा है कि प्राइस वीक है। उसके बाद में जब हम जिगजैग को ड्रॉ करते हैं, प्रीवियस डे का हमारा ये हाई ये था, चलिए अगर हम आज से लेते हैं तो एक हाई हमारा ये है, एक मेरा ये है, लो, अगेन ये मेरा हाई और फिर से देखिए प्राइस ने मेरा लो, क्या लगा, मतलब प्रीवियस डे से बिल्कुल डिफरेंट मूव हमको नजर आ रहा है आज के दिन में। मेरे लिए दो रेंज इंपॉर्टेंट है। आप इस रेंज के नीचे भी प्राइस में एक्सपेक्ट कर सकते हो कि हमें कुछ समय के लिए प्राइस डाउनफॉल दिखा सकता है कुछ समय। अब जो आपको ऑब्जर्व करना होगा इसे डाउन साइड की तरफ ऑब्जर्व करना होगा, डाउन साइड की तरफ आप उसको, है ना। और दूसरा और इंपॉर्टेंट रेंज अगर आप ड्रॉ करना चाहते हो इसके अंदर तो सिंपली चुपचाप इन स्विंग्स को दें। अगर इन स्विंग्स को भी प्राइस ने ब्रेक कर दिया तो 2170 ये मेरे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट रेंज बनेगी। और अप साइड की ये जो रेंज है हमारी 915 का जो लो हम लोगों ने ड्रॉ किया है, ये एक ऐसी रेंज बनेगी जिसके ऊपर बहुत कम चांस होगा कि प्राइस हमारा निकले। क्यों? क्योंकि अगर इसके ऊपर प्राइस निकलता है तो ये होगा कि प्राइस हमारा प्रीवियस वीक की रेंज के बाहर आ गया। जिस रेंज को इतनी अच्छी फॉर्मेशन के साथ प्राइस ने ब्रेक किया, इसके ऊपर निकलना थोड़ा सा मुश्किल। इस वजह से जो स्टॉप लॉसेस हम यहाँ पर रखेंगे वो अपनी इस रेंज के बाहर रखने की कोशिश करें। क्यों रखेंगे, क्या रीजन होंगे इसके पीछे रखने के, बहुत सारी चीजें, बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं जो कि अभी क्लियर करने हैं ना। तो हम आपको एंट्री बता रहे हैं अभी, ना स्टॉप लॉस बता रहे हैं, ना ही टारगेट्स। सिंपली सिर्फ प्राइस को रीड कर रहे हैं हम लोग अभी। प्राइस रीडिंग को समझ गए ना तो बहुत सारी चीज़ें आसान हो जाती हैं। बहुत सारा जो प्रॉब्लम है वो उनका ये सॉल्यूशन आपको मिल जाए, नहीं बाद में भी मतलब इंडिकेटर हम यूज़ नहीं करेंगे इसका, ठीक है। अब ये एक पॉइंट हो गया अपना, हमने इसको डिलीट कर दिया। यहाँ से ही मे बी चांस है कि प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ, और अगर इसके बाहर प्राइस निकलता है आपका, यानी कि प्रीवियस वीक की रेंज के बाहर निकला तो ये बुलिश हो जाए, और प्रीवियस वीक की रेंज के नीचे आ गया तो ये बेयरिश भी हो सकता है। उसके बाद हमें पूरे वीक मौका नहीं, यानी कि प्रीवियस वीक में टाइटन में हमें सिर्फ एक अपॉर्चुनिटी मिली कि जब हम इसको ऑब्जर्व कर सकते थे, देख सकते। दो पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने होंगे, 20 तरह के स्टॉक सिलेक्शंस सीख लेना, स्टॉक्स निकाल लेना, आप कुछ भी कर लो, होगा क्या अगर आप अपनी ऑब्जर्वेशन की लिस्ट में सिर्फ और सिर्फ 5 स्टॉक्स ही रखो और उन 5 स्टॉक्स में से हम मान के चलते हैं कि 1 वीक में 5 ट्रेडिंग सेशन होते हैं, हॉलीडेज को अगर हम छोड़ दें, 1 वीक में 5 ट्रेडिंग सेशन होते हैं और आपके पास 5 स्टॉक्स हैं, यानी कि स्टैटिक्स के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो 25 ट्रेडिंग्स के मौके आपको मिलते हैं। एक स्टॉक में 5 बार आप ट्रेड कर सकते हो क्योंकि 5 दिन होते हैं आपके पास। 5 स्टॉक यानी कि 5 इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव हो गया। क्या 25 में से अगर हमको दो भी, दो या तीन भी अपॉर्चुनिटीज मिल गई ट्रेड करने की, आपको कुछ भी नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए। तो ज्यादा जगह पर अपने आप को वेस्ट करने से अच्छा है, ज़्यादा जगह पर अपने आप को इन्वॉल्व करने से अच्छा है किसी एक ही जगह पर अच्छी तरह से हम इन्वॉल्व हो जाएं। समझ में आ रहा है ना? कोशिश करिएगा कि प्राइजेस को कुछ इस तरह से आप रीड करने की कोशिश करें। आगे बहुत सारी चीजें जो कि हम बताएं, ठीक है ना। तो इस पूरे वीक का आपका काम यही रहेगा। ये जो मेथड अभी हमने आपको बताया, दो स्टॉक्स के ऊपर बताया है, इन्हीं को कंटिन्यू करिए। सिर्फ और सिर्फ जिग जैग पैटर्न से और सपोर्ट और रेजिस्टेंस लाइन से प्राइजेस को रीड करने की कोशिश की, ओके। और आगे आगे मत भागिएगा, जितनी चीजें हम लोग डिस्कस कर रहे हैं पूरे ग्रुप के साथ में रहिएगा, है ना, सभी लोग। और जैसे जैसे आगे बढ़ेगा ना, सारी चीज़ें हम आपको धीरे धीरे बताते चले। तो बहुत आराम से, इत्मीनान से, 45 डेज हमने बोला है, मे भी हो सकते हैं 2 मंथ्स तक चली जाए, हमें परवाह नहीं, धीरे धीरे हम लोग सब कुछ कवर कर। ओके, तो क्लास हम लोग यहीं पर अपनी क्लोज कर रहे हैं।